प्रियों सिक्षार्थियों, NIOS में आपका स्वागत है, आज हम उच्चतर माधिमिक इस्तर पर एक पार्ट आखिरी चट्टान परविस्तार से बाचीत करने जा रहे हैं, मुझे उमीद है कि आपने अध्यान सामगरी में इस पार्ट को पढ़ा होगा, यह पार्ट एक यात्र व्रित्तान्त है, जिसे मोहन राकेश ने लिखा है, सिक्षार्थियों आपके पाठेक्रम में विभिन गद्य विधाओं को लिया गया है, और उनमें से यात्रा व्रित्तान्त एक अलग विधा है, एक विशिष्ट विधा है, मोहन राकेश के बारे में अगर बात करें, तो उन्होंने एक नाटककार के रूप में विशेश उपलब्दी हासिल की, उनके प्रसिद्ध नाटक आधे अधूरे हैं, आप इस पार्ट में या देखेंगे कि मोहन राकेश ने किस तरह से कन्या कुमारी का भ्रमन किया है और वहां के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया ह तो इस पार्ट को पढ़ने का मुख्य उद्धेश्य है भारत के दक्षणी भाग की भागोलिक जानकारी प्राप्त करना, कन्या कुमारी और उसके आसपास के परिवेश का वर्णन करना, समुद्र के बीच में विवेकानंद चट्टान का वर्णन अपने शब्दों में करन कन्या कुमारी का सुर्योदय और सुर्यास्त का जो द्रिश्य है उसका वर्णन कर पाना, यात्रा व्रित्तान के तत्तों के आधार पर इस पार्ट का विशलेशन करना और इस पार्ट की भाषा और शिल्प का वर्णन कर सकना तो सिक्षारतियों सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि इस पार्ट का जो कथानक है वह बहुत ही रोचक है, आनंद दायक है जब लेखक कन्या कुमारी पहुंचते हैं तो वहां के द्रिश्च को देखकर वे अभिभूत हो जाते हैं वहां तीन महा समुद्र एक जगह मिलते हैं और विविकानन्द चट्टान जो है देश का आखिरी छोर पे इस्थित है उसके सौंदर एक आवरणन्द करते हैं आप जानते हैं कि कन्या कुमारी का जो सुर्योदय है और सुर्यास्त है वह और जगहों से अलग है उसका भी विशलेशन करते हैं रचनाकार इसके अलावा रचनाकार के मन में यह स्पस्ट है कि विविकानन्द की जो महिमा रही है उनका जो एक वैभाव रहा है उसे भी किसी न किसी रूप में प्रस्तुत किया जाए तो उस रूप में भी यह पार्ट महत्वपुर्ण है इस पार्ट को विस्तार से समझने के लिए आप इसके घटना करम को पढ़ें और किस तरह से रशनाकार समुद्र में जाते हैं वहाँ पे किस तरह का अनुभव होता है और दूसरे और लोगों के साथ उनका एक समन्वित अनुभव वहाँ प्रगट होता है तो उस दृष्चे को आप समझने की कोशिश करें शिक्षार्थियों यात्रावृतान्त के कुछ महतुपुर्ण तत्व हैं उनके आधार पर इस पार्ट को आपको समझना चाहिए इसका पहला तत्व है निजता निजता का अर्थ है कि रचनाकार यात्रावृतान्त में अपने अनभवों को वेक्त करता है उसने जो देखा, समझा, उसे शब्दों में प्रस्तुत करता है इस निजता के लिए जरूरी है कि उसमें रचनाकार अपनी आत्मियता प्रगट करे अर्थात, वह उस विशेश स्थान से अपना विशेश लगाव प्रस्तुत करे वह उस स्थान की गरिमा उसके सौंदर्य का वरणन करे और यहाँ पर हम देखते हैं कि कन्या कुमारी का किस तरह से विश्दित वरणन रचनाकार ने किया है दूसरा महत्व पुरुन तत्व स्थानियता है अर्थात, जिस स्थान पर रचनाकार जाता है उस स्थान विशेश का क्या महत्व है, इसे उद्गाटित किया जाता है यात्रवृतान्त में तीसरा महत्व पुरुन तत्व तत्थात्मकता है अर्थात, फैक्ट्स के बारे में वहाँ के छोटे-छोटे घटना क्रमों के बारे में चित्रों के बारे में रचनाकार विस्तार से बताता है अगला तत्व है चित्रात्मक सरल भाषा जैसा कि आप जानते हैं कि अगर यात्रा वित्तांत को सरल शब्दों में न बताया जाए तो उसमें रुची नहीं बनी रहेगी इसलिए यहाँ पे रचनाकार ने बड़े सरल सब्दों में अपनी बात को कहा है और प्रभावित किया है अपने वरणन से इसके अलावा हम आगे बढ़े हैं तो इसकी भाषा शैली को देख सकते हैं इसकी भाषा में सरलता भी है, देशज सब्द भी है उसके अलावा परिस्तिति के अनुकूल विदेशी शब्दों का भी प्रयोग किया गया है जैसे सैंड हिल आदी बहुत सारे शब्द इसमें आये हैं इस पार्ट को पढ़ने का एक और महत्व है कि इस पार्ट में रचनाकार ने प्रकृति प्रेम को दिखाया है जो की एक प्रमुख विशय रहा है रचनाकारों का और प्रकृति के विभिन उपादानों को यहां प्रस्तूत किया गया है आप इस पार्ट को पढ़कर यात्रा वृत्तांत लिखने की शैली का भी विकास कर सकते हैं दैनिक जीवन में आप यात्रा पर जाते होंगे उन यात्रा का वर्णन करें और आप देखें कि किस तरह से अपनी भाव की प्रस्तूती कर पाते हैं इसके अलावा इस पार्ट को समझने के लिए ये जरूरी है इसमें व्याकरण के अंतरगत विशेशन को समझाया गया है संग्या और सरवनाम के बाद विशेशन इसलिए दिया गया है ताकि संग्या और सरवनाम की विशेशता बताने वाले विशेशन के बारे में आप विश्थार से समझ सके तो आप पार्ट में व्याकरन के इस पक्ष को भी जरूर देखें तो इस तरह से हम कुल मिला कर देखें तो इस पार्ट में कन्या कुमारी का एक विशाल चित्र प्रस्तुत किया गया है उसकी स्थानी विशिष्टाओं को प्रस्तुत किया गया है परिवेश को प्रस्तुत किया गया है और खासतोर से रचनाकार ने उस विशिष्ट स्थान की गरिमा को प्रस्तुत किया है विवेकानंद के अदभुत ज्ञान परंपरा का जो एक सौंदर रहा है उसे भी किसी न किसी रूप में प्रस्तुत किया है तो आप इस पार्ट को पुना पढ़ें और इसमें जो मुख्य विंदू हैं उसको आप कंठस्त करें धन्यवाद